हेलो एवरीवन, मैं अमित ठाकुर और आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि gem portal पे जब भी आपको ऑर्डर कोई सा रिसीव हो जाता है तो उसके बाद आपको क्या-क्या करना होता है, कैसे उसका बिल बनाना है, कैसे उसकी delivery date अपडेट करनी है। ऑलरेडी ऑलरेडी मैंने पहले भी इस पे वीडियो बनाई थी, लेकिन वो काफ़ी दिन पहले बनाई थी। बहुत सी चीज़ें अपडेट हो गई है और बहुत से लोग बिल बनाने में बहुत सी गलतियाँ करते हैं अभी। तो वही मैं बताऊंगा कि परफेक्टली कैसे बिल बनाना है। जो लोग बिल बनाना जानते हैं उनके लिए भी ये वीडियो है, जो लोग बिल बनाना नहीं जानते उनके लिए तो है ही ये वीडियो। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। कैसे invoice बनाना है वो मैं आपको समझा देता हूँ। देखिए, सबसे पहले जब भी आपको ऑर्डर आ जाता है तो आपको क्या करना है, अपने ऑर्डर वाले सेक्शन पे क्लिक करना है। ऑर्डर वाले सेक्शन पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे, एक्सेप्ट और रिजेक्ट दो ऑप्शन होते हैं। तो बहत्तर घंटे के अंदर अंदर आपको ऑर्डर एक्सेप्ट करना होता है या रिजेक्ट करना होता है। हमेशा ध्यान रखें ऑटो कैंसिल आपका ऑर्डर नहीं होना चाहिए। तो आप एक्सेप्ट करेंगे या रिजेक्ट करेंगे। एक्सेप्ट करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का आता है, ऑर्डर एक्सेप्टेड। एक्सेप्ट करने के बाद अब हमें क्या करना होता है, बिल बनाना होता है। तो बिल बनाने के लिए आप क्या करेंगे, व्यू डिटेल्स पे जाएंगे। व्यू डिटेल पे जाने के बाद ये होता है आपका Generate Invoice का ऑप्शन। यहाँ से आपको बिल बनाना है। तो यहाँ पे बिल बनाने के लिए हम क्या करेंगे, Generate Invoice के ऊपर क्लिक करेंगे। Generate Invoice पे क्लिक करते के साथ यहाँ पे देखिए सबसे पहला आपसे कहता है upload GST tax invoice document. तो इसमें बहुत से लोगों को ये कंफ्यूजन रहती है कि क्या यहाँ पे कंप्यूटराइज ही बिल बना के लगाना है, मतलब टैली का ही बना हुआ बिल होना चाहिए या एक्सेल का ही बना हुआ बिल होना चाहिए। तो ऐसा कुछ नहीं है, आपके पास जैसा बिल है अवेलेबल आप वो बिल लगा सकते हैं। आप मैनुअल बिलिंग ही बनाते हैं अभी तक अपनी बिल बुक, तो मैनुअल बिल बनाइए, उस बिल बना के उसकी पीडीएफ फाइल बना लीजिए, अपलोड कर दीजिए। अगर आप कंप्यूटर से बिल बनाते हैं, कंप्यूटराइज बिल बनाते हैं तो वो अपलोड कर दीजिए। तो यहाँ पे ये डाउट क्लियर रखिए कि आपके ऊपर कोई बाउंडेशन नहीं है कि आपको यहाँ पे कंप्यूटराइज बिल ही अपलोड करना है। आपका मैनुअल हो चाहे कंप्यूटराइज हो, आप दोनों में से कोई सा भी बिल यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं। तो इसमें सबसे पहले मैं अपना टैक्स invoice upload कर देता हूँ। ये मैंने अपना टैक्स invoice upload कर दिया। यहाँ पे देखिए टैक्स invoice upload किया। टैक्स invoice upload करते ही आप सभी के सामने मैक्सिमम ये एरर आता है। तो इस एरर का क्या सोल्यूशन है, जहाँ पे भी आपकी पीडीएफ फाइल सेव है आप वहाँ पे जाइए और वहाँ से उसका फाइल नेम को रीनेम करना। ये मैं आ गया यहाँ पे। अब मेरे को एरर क्यों शो कर रहा था, वो इसलिए कर रहा था मेरे फाइल नेम है उसमें यहाँ पे ये देखिए डॉट लगा हुआ है, न्यूमेरिकल लगा हुआ है। तो ये सारी चीज़ें नहीं होनी चाहिए। आपके फाइल का नाम जो होना चाहिए सिंपल सा होना चाहिए, जीएसटी टैक्स invoice है invoice, इसमें कोई भी कॉमा डॉट स्लैश ये सारी चीज़ें नहीं होनी चाहिए, इवन स्पेस तक नहीं होना चाहिए आपके फाइल नेम में। इसको मैंने सेव कर दिया। अब देखिए सेम फाइल मैं अब अपलोड करूँगा, ये एरर मेरे पास शो नहीं करेगा। जैसे मेरे पास अब ये एरर शो कर रहा था पहले, अब मैं दोबारा से फाइल अपलोड करूँगा। मैंने जीएसटी invoice पे आया, अब ये देखिए मेरे में कुछ नहीं है, सिर्फ अल्फ़ाबेटिक है, कोई कॉमा नहीं, कोई स्लैश नहीं, कोई डैश नहीं। तो मैं अब इसको अपलोड करके देखता हूँ। ये मैंने अपलोड किया सक्सेसफुली, मेरे फाइल ले लिया। जैसे ही आप यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे अपलोड पे आ जाएगा। यहाँ पे ये देखिए अपलोड का बटन दिखता है आपको, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है अपलोड। ये मैंने अपलोड कर दी फाइल, और अपलोड होने के बाद जब आपका ये लिखा आ जाए अपलोड कंप्लीटेड सक्सेसफुली, तो आपका अपलोडिंग का काम खत्म हो गया। ठीक है, अब इसके बाद यहाँ पे क्या करना है, आपको अपना सेलर टैक्स invoice नंबर डालना है। तो invoice नंबर कौन सा डालना होता है, जो भी आपने अपना टैक्स invoice डाला बनाया है उस पे से देख के। तो यहाँ पे ये मैंने नंबर डाल दिया अपना।
सेलर टैक्स invoice डेट, किस डेट का invoice है मेरा, बारह एक का, तो मैं यहाँ से डेट सेलेक्ट कर लूँगा, बारह एक का invoice है। बिलिंग एड्रेस यहाँ से आपको ऑटोमेटिकली ड्रॉप डाउन आता है, आपको सिलेक्ट करना होता है बस, और कुछ नहीं करना। डिस्पैच डेट, आपने किस दिन डिस्पैच किया है मटेरियल, वो डेट आपको सिलेक्ट करनी है, जिस भी दिन आपने डिस्पैच कर दिया वो सिलेक्ट कर लीजिए। कैसे भेजा है आपने, कुरियर से भेजा है, इंडियन पोस्ट से, मैनुअल, ऑनलाइन, तो वो आप सिलेक्ट कर लीजिए। मैक्सिमम डिटेल्स में मैनुअल सेलेक्ट कीजिए, मैनुअल ईजी रहता है। बाकी आप अगर कुरियर वगैरह करते हैं तो आपसे बहुत सी डिटेल्स मांगता है, तो आप इसको रहने दीजिए, मैनुअल सेलेक्ट करके चलिए मेरे अकॉर्डिंग। ये सिलेक्ट कर लिया। बैंक अकाउंट यहाँ पे ऑटोमेटिकली सिलेक्टेड आता है आपका। इसके बाद आपको क्या करना है, प्लेस ऑफ सप्लाई कहाँ का है, तो इसमें से बायर या कंसाइनी जिसके नाम भी बिल बना हुआ है आप वो सिलेक्ट कर लीजिए। कंसाइनी लोकेशन पे जा रहा है या बायर लोकेशन पे जा रहा है वो। स्टेट क्या है वो सिलेक्ट करना है। इसके बाद आपको यहाँ से जीएसटी नंबर, अगर बायर का आपके पास जीएसटी नंबर है तो वो अपलोड कीजिए, अदरवाइज रहने दीजिए। इसके बाद सप्लाई टाइप, सप्लाई टाइप यहाँ पे बहुत से लोगों को कन्फ्यूजन होती है इंट्रा स्टेट और इंटर स्टेट। तो यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ इंट्रा स्टेट और इंटर स्टेट का मतलब क्या होता है। इंट्रा स्टेट का मतलब क्या होता है, इंट्रा स्टेट का मतलब है जो आपको ऑर्डर मिला है उसी स्टेट का ऑर्डर मिला है जिस स्टेट में आप रहते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर मैं मध्य प्रदेश में रहता हूँ और जो मुझे ऑर्डर आया है वो भी मध्य प्रदेश से आया है, तो उस केस में मैं क्या करूँगा, इंट्रा स्टेट सेलेक्ट करूँगा। और मैं अगर मध्य प्रदेश में रहता हूँ और ऑर्डर मुझे दिल्ली से आया है तो उस केस में मैं क्या करूँगा, इंटर स्टेट सेलेक्ट करूँगा। तो ये होता है इंट्रा स्टेट और इंटर स्टेट का फ़र्क। तो अभी हमारे केस में सेम हमारा लोकेशन भी मध्य प्रदेश है और हमें जो ऑर्डर रिसीव हुआ है वो भी मध्य प्रदेश से ही हुआ है। तो हम क्या सेलेक्ट करेंगे यहाँ पे इंट्रा स्टेट। इसके बाद यहाँ पे देखिए upload e way bill. Upload e way bill आपसे कब मांगता है, जब भी आपके ऑर्डर की वैल्यू पचास हज़ार या पचास हज़ार से ऊपर होती है तो आपको ई वे बिल लगाना मैंडेटरी होता है। तो यहाँ से आपको अपना ई वे बिल भी अपलोड करना ज़रूरी है। अगर ई वे बिल कैसे बनाया जाता है नहीं पता आपको तो ऑलरेडी मैंने इसके ऊपर वीडियो बनाई हुई है, आई बटन पे आपको लिंक मिल जाएगा, ई वे बिल कैसे क्रिएट किया जाता है वो वीडियो देख लो। आप वहाँ से अपना ई वे बिल क्रिएट करके यहाँ पे ई वे बिल अपलोड कर दो। तो ये यहाँ पे मैंने अपना ई वे बिल भी अपलोड कर दिया और ये मेरा अपलोडेड सक्सेसफुली हो गया। अब इसके बाद क्या है, देखिए यहाँ पे आ गए हम। यहाँ पे आने के बाद आपसे सप्लाई क्वांटिटी पूछ रहा है कि क्वांटिटी कितनी सप्लाई हुई है। तो यहाँ पे लोगों को बड़ी कंफ्यूजन रहती है, कई बार लोगों के माइंड में ये रहता है मेरे को पचास का ऑर्डर आया पर मेरे पास पचास क्वांटिटी वन टाइम में मैनेज नहीं हो रही, तो क्या मैं पार्ट वाइज ऑर्डर भेज सकता हूँ? तो आप भेज सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। आपको मान लीजिए पचास पीसेस का ऑर्डर मिला, आप पच्चीस पीसेस एक बार में डिलीवर कर सकते हैं। यहाँ पे सीधा पच्चीस पीसेस डाल दीजिए, ठीक है। और उसके बाद बाकी जो उसकी कैलकुलेशन है वो डाल दीजिए और जो बैलेंस है उसका नेक्स्ट बिल बना देना। नेक्स्ट बिल बनाने के लिए भी सेम इसी ऑर्डर पे आपके पास प्रोसेस शो करेगा, आप वहाँ पे क्वांटिटी डाल सकते हैं। तो अभी फ़िलहाल मैं फुल क्वांटिटी डाल रहा हूँ, लेकिन आप पार्ट वाइज भी क्वांटिटी डालना चाहें तो डाल सकते हैं।
ठीक है। अब इसके बाद देखिए टैक्सेबल अमाउंट। टैक्सेबल अमाउंट में हर किसी को कंफ्यूजन होती है कि टैक्सेबल अमाउंट में डालना क्या है, टैक्सेबल अमाउंट में क्या अमाउंट डालना होता है। तो टैक्सेबल अमाउंट में मैक्सिमम तो देखिए आपके टैक्स invoice पे लिखा होता है, फिर भी मैं टैक्सेबल अमाउंट की कैलकुलेशन कैसे की जाती है ये एक बार आप लोगों को समझा दिखा देता हूँ कि कैसे आपको टैक्सेबल अमाउंट की कैलकुलेशन करनी है। तो ये देखिए मेरा जैसे टैक्सेबल अमाउंट है तीन इक्यासी तीन सौ तीस रुपये। अब ये कैसे निकला वो मैं आपको कैलकुलेटर पे कैलकुलेट करके दिखा देता हूँ। ये मैंने अपना कैलकुलेटर ऑन कर लिया। अब मैं क्या करता हूँ, सबसे पहले चेक करता हूँ कि मेरे को जो order रिसीव हुआ है वो कितने का हुआ है। मेरे को order रिसीव हुआ है चार लाख उनचास हज़ार नौ सौ सत्तर। मैं सबसे पहले यहाँ पे टाइप करूँगा चार लाख उनचास हज़ार नौ सौ सत्तर। और उसके बाद को डिवाइड कर दूंगा मेरे प्रोडक्ट पे जो भी जीएसटी टैक्स रेट चल रहा है। मान लीजिए जो मेरा प्रोडक्ट है उसके ऊपर अट्ठारह परसेंट का टैक्स रेट चल रहा है, तो मैं मेरा जो टोटल order वैल्यू है उसको क्या करूँगा, डिवाइड कर दूंगा एक सौ अट्ठारह से। तो यहाँ पे मैंने क्या किया, डिवाइड वन वन एट और इसको कर दूंगा इक्वल, और उसके बाद क्या करूँगा, गुणा हंड्रेड। तो ये मेरा निकल जाएगा टैक्सेबल अमाउंट। ये देखिए three eight one three three zero और मेरे बिल में जो था टैक्सेबल अमाउंट वो कितना था, three eight one three three zero. तो ऐसे निकालना होता है आपको अपने टैक्सेबल अमाउंट की कैलकुलेशन। कई बार लोग वह गलती करते हैं जिसकी वजह से उनको आपका invoice नहीं बन रहा होता, राउंड ऑफ वाले सेक्शन में वो काफ़ी ज़्यादा अमाउंट आ रहा होता है जिसकी वजह से invoice उनका क्रिएट नहीं हो रहा होता। टैक्सेबल अमाउंट निकालने के लिए आपको क्या करना है, टोटल order की वैल्यू जितना भी आपका जीएसटी का टैक्स रेट है उसमें प्लस हंड्रेड करके उतना कर दीजिए। एग्जाम्पल के तौर पे मेरा चार लाख का order था तो चार लाख डिवाइड बाई मेरे प्रोडक्ट पे अट्ठारह परसेंट जीएसटी टैक्स रेट है तो एक सौ अट्ठारह डिवाइड बाई इंटू हंड्रेड कर दूंगा तो मेरा क्या होगा, टैक्सेबल अमाउंट मेरे सामने निकल जाएगा। यहाँ पे आपको ये वाला अमाउंट डालना होता है जो हमें हमने कैलकुलेशन से निकाल के देखा। इसमें बहुत लोग कंफ्यूज होते हैं कि टैक्सेबल अमाउंट निकाला कैसे जाता है। Three eight one three three zero point five zero तो ये मेरा टैक्सेबल अमाउंट था। और ये देखिए मेरा राउंड ऑफ वाले सेक्शन में कुछ नहीं आया, जीरो का जीरो आया। और जब अगर आप बिल गलत बना रहे होते हैं तो सबसे ज़्यादा ये क्या होता है, आपका ये जो राउंड ऑफ वाला सेक्शन है ना, इसमें अमाउंट बहुत ज़्यादा आ रहा था, आ रहा होता है। तो इसमें राउंड ऑफ में आपका या तो जीरो रहे या एक रुपये से माइनस, इससे ज़्यादा अमाउंट नहीं होना चाहिए, इससे ज़्यादा अमाउंट प्लस होगा तो वो आपका गलत करेगा। मैं जैसे एग्जांपल के तौर पे दिखा देता हूँ। अब मैंने यहाँ पे टैक्सेबल अमाउंट डाल दिया, ठीक है। अब ये देखिए यहाँ पे मेरा क्या हुआ, राउंड ऑफ के इसमें दो सौ छत्तीस रुपये आ गया। एंटर करेक्ट टैक्सेबल अमाउंट, तो यही एरर सबके सामने आता है। तो कैलकुलेशन याद रख लो जो मैंने बताई, उस तरीके से कैलकुलेशन करना, कभी भी आपका invoice जो है गलत नहीं होगा। ये देखिए ये मेरी एक कैलकुलेशन निकली, राउंड ऑफ में बिल्कुल जीरो। अब इसके बाद मेरे को क्या करना है, एच एस एन कोड, जो भी आपका एच एस एन कोड है वो देख लो। एच एस एन कोड नहीं पता होता आप लोगों को तो सिंपल सा क्या करो, कॉपी करो अपने प्रोडक्ट का नाम, गूगल पे चले जाओ, एच एस एन कोड लिख दोगे, ये आपका एच एस एन कोड आ गया। क्या करो, इसको कॉपी करो और यहाँ पे पेस्ट कर दो। ये हमारा एच एस एन कोड हो गया। अब इसके बाद हम क्या करते हैं, प्रीव्यू पे क्लिक कर लेते हैं। प्रीव्यू किया, ये मेरा invoice का प्रीव्यू वर्जन आ गया। चेक कर लो सारी चीज़ें ओके की है आपने, नहीं की है, ओके है तो आप क्या कीजिए, यहाँ पे चेक बॉक्स पे क्लिक कर दीजिए। चेक बॉक्स पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे क्रिएट के बटन पे क्लिक, क्रिएट के बटन पे क्लिक करने के बाद देखिए इस तरह का आपके पास पॉपअप मैसेज आएगा, invoice successfully saved and created है, आपका GeM invoice नंबर इतना है। अब इसके बाद लोग बाग क्या करते हैं, यहाँ तक काम करके छोड़ देते हैं, लेकिन इसके बाद भी और काम करना होता है आपको, जो हर कोई नहीं करता, हर कोई उसको करना भूल जाता है और इसकी वजह से उनके अकाउंट पर इंसिडेंस आ जाती है या उसके बायर को सी आर ए सी बनाने, बनाते टाइम उसकी सी आर ए सी बनाने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आती है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे कंसाइनी शिपमेंट वाइज वाले टैब में जाना है। शिपमेंट वाइज वाले टैब में जाके आपको क्या करना है, अपने जो invoice बनाया उसको ओटीपी से वेरीफाई करना है। तो ओटीपी से वेरीफाई करने के लिए ये जो पेंसिल सा आइकन बन के आ रहा है आपके पास, इस पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद तीन चार ऑप्शन होते हैं आपके पास। बेस्ट ओटीपी वेरिफिकेशन रहता है, तो आप ओटीपी वेरिफिकेशन कर लीजिए यहाँ पे, और जो भी आपके पास ओटीपी आएगा वो आपको ओटीपी एंटर कर देना है। जैसे ही आप ओटीपी वेरिफिकेशन पे क्लिक करेंगे, आपके रजिस्टर्ड मोबाइल और ईमेल दोनों पे ओटीपी जाता है। उसके बाद आप कहीं से भी अपना ओटीपी चेक कर लीजिए और इसके बाद इसको वेरीफाई कर दीजिए। जैसे ही आप वेरीफाई करेंगे, ओटीपी वेरीफाई सक्सेसफुली का आपके पास ऑप्शन आ जाएगा। और इसके बाद दोबारा से आपको क्या करना है, अपने शिपमेंट वाइज वाले टैब में जाना है और delivery date अपडेट करनी ज़रूरी है। Delivery date अपडेट करना मत भूलना, जब क्योंकि जब तक आप अपनी delivery date अपडेट नहीं करोगे तब तक आपका ऑर्डर डिलीवर नहीं माना जाएगा। तो यहाँ से हम क्या करते हैं, delivery date पे क्लिक करेंगे। Delivery date पे अपलोड क्लिक करने के बाद यहाँ पे क्या आता है, अपलोड डिलीवरी प्रूफ डॉक्यूमेंट। तो अपलोड प्रूफ डिलीवरी डॉक्यूमेंट क्या होता है, मान लीजिए आपने लॉजिस्टिक से भेजा तो लॉजिस्टिक की आपके पास बिल्टी होगी, या आपने मैनुअल भेजा या कुछ भी किया, वहाँ से बायर के पास से आपके पास एक रिसीविंग कॉपी मिली होगी। आप जब भी अपने स्टॉक को भेजे तो उसके बाद दो बिल की कॉपी भेजे, एक बायर अपने पास रख ले, एक पे साइन स्टैम्प लगा के आपको दे दे। तो आपको यहाँ पे वही प्रूफ अपलोड करना होता है, डिलीवरी प्रूफ, कि आपके पास जो भी रिसीविंग है कि हमने डिलीवर कर दिया प्रोडक्ट। सेम प्रोसेस है, ऐड फाइल पे हम क्लिक करेंगे। ऐड फाइल पे क्लिक करने के बाद यहाँ से अपलोड कर देंगे। अपलोड करने के बाद यहाँ से upload in progress, upload successfully और delivery date, आपने किस दिन इस ऑर्डर को सप्लाई किया, किस दिन डिलीवर किया, वो डेट सेलेक्ट कर लीजिए। ध्यान रहे जब भी आप इसको अपडेट करेंगे उससे तीन, दो से तीन दिन की ही बैक डेट आप सेलेक्ट कर सक, कर सकते हैं। मान लीजिए आज मैं सत्रह तारीख को delivery date अपडेट करने बैठा हूँ और मैं सोचूँ एक तारीख की delivery date अपडेट कर दूँ, तो ये पॉसिबल नहीं है। तो आपको जिस भी तीन चार, जब भी आप अपने प्रोडक्ट को डिलीवर कर दें उसके एक दो दिन के अंदर अंदर delivery date अपडेट जरूर कर दें। ध्यान रखिए, अगर आपने अपने पुराने ऑर्डर्स की भी delivery date अपडेट नहीं है तो अभी तुरंत उनकी भी सबकी डिलीवरी डेट इस तरीके से अपडेट कर दें, क्योंकि delivery date अपडेट करना बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ से मैं डेट सेलेक्ट कर लूँगा।
और इसके बाद सबमिट कर दूंगा। सबमिट करते ही यहाँ पे आ गया delivery date अपडेटेड सक्सेसफुली और मेरा जो invoice बनाने का प्रोसेस हुआ अब कंप्लीट हुआ। Delivery date अपडेट हो गई, सब कुछ हो गया। अब इसके बाद मेरे को invoice download करना है, तो इसके लिए मैं क्या करूँगा, यहाँ से ये देखिए मेरे पास invoice download, download dispatch slip, download e way bill जो हमने लगाया, व्यू और रीजनरेट। मान लीजिए कुछ गलती हो गई आपसे तो यहाँ से आप रीजनरेट भी कर सकते हैं। डाउनलोड के बटन पे क्लिक कर लीजिए, आपका invoice download हो जाएगा कुछ इस तरह का। इस तरह का invoice download हो जाएगा और इसका प्रिंट आउट निकाल के आप अपने सेल रजिस्टर में मेंशन करके रख लीजिए। तो ये था प्रोसेस कैसे आपको कंप्लीट invoice क्रिएट करना होता है gem portal का। उम्मीद है वीडियो पसंद आई होगी, पसंद आई हो तो लाइक शेयर करना मत भूलना। बाकी मिलते हैं किसी अगली वीडियो में किसी यूनिक कंटेंट के साथ।